हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल HansRaj study material में। तो फ्रेंड्स, आज की जो हमारी वीडियो है वो रहेगी कि हम किसकी तैयारी करें। कई एग्ज़ाम जैसे कि DSSSB के पहले ही वैकेंसी आ चुकी है, लेकिन एग्ज़ाम नहीं हुआ। दूसरी वैकेंसी भी अभी आने वाली है DSSSB की, फरवरी में लगभग वहाँ पर इलेक्शन है, तो उससे पहले ही हो जाएगी, जो नोटिफिकेशन आने वाला है वो आ जाएगा। अब केवी की तैयारी करें, DSSSB की करें, या फिर यूपी टीजीटी पीजीटी की तैयारी करें, एलटी की करें, तो हम किसकी तैयारी करें? तो देखिए, ऐसा नहीं है कि आपको एक ही एग्ज़ाम की आप तैयारी करेंगे। सबसे पहले तो आप करें, आप इन सब के सिलेबस निकलवा लें, सिलेबस को अच्छे से पढ़ें, उसमें देखें कि आपके सिलेबस में क्या-क्या चीज़ मैच करती है। अब आपका सब्जेक्ट जैसे कि हिस्ट्री है, तो आपका हिस्ट्री का जो सब्जेक्ट है इसका आप सिलेबस देखिए, सब में वही प्राचीन हिस्ट्री, मिडेवल और मॉडर्न, ये तीन पार्ट आपके हर जगह मिलेंगे, चाहे आपका एलटी का हो, चाहे आपका DSSSB का हो, चाहे केवी का हो, या फिर आपका यूपी टीजीटी पीजीटी का हो। तो हिस्ट्री में ये टॉपिक तो आपको हर जगह मिलेंगे, तो आप पहले तो इसे ही कवर कीजिए। अब इसके अलावा और अलग से क्या मिलेगा, जैसे कि DSSSB में है, इसके अलावा मिलेगा आपको वर्ल्ड हिस्ट्री। तो पहले वो टॉपिक कीजिए जो आपके इन सब में एक जगह आपको मिल रहे हैं, पहले इन सबको कवर कीजिए। अब जैसे ही आप इन सबको कवर करोगे तो यूपी का जो पीजीटी का सिलेबस है और एलटी का, वो तो लगभग आपको सेम मिलेगा, थोड़ा डिफरेंस आपको मिलेगा DSSSB में। DSSSB में इसके अलावा आपके पास क्या आ जाएगा, वर्ल्ड हिस्ट्री के टॉपिक अलग से आ जाएंगे, और जो DSSSB का टीजीटी का पार्ट है अब उसमें भी आपका यहाँ से कुछ टॉपिक क्लियर हो जाएंगे, कुछ आपके आएंगे वर्ल्ड हिस्ट्री के, वो आपको अलग से करने होंगे। तो पहले तो आप केवल वो टॉपिक छांट लीजिए जो आपके सेम है, उसे आप करते चलिए। तो आपकी अलग से किसी एक एग्जाम का नहीं पढ़ना होगा, एक का पढ़ोगे तो आपके कई सारे एग्जाम क्लियर हो जाएंगे। आप नेट का एग्जाम दे लीजिए, उसमें भी यही सब टॉपिक मिलेंगे आपको। तो पहले सबसे पहले काम आपका रहेगा अपना सिलेबस निकलवाना और उसे अच्छे से देखना। दूसरा, आपने ऐसा तो नहीं है कि अभी तक कुछ भी टॉपिक ना पढ़े हो, कई बार आप पढ़ भी चुके होंगे, तो उसमें बोरियत भी महसूस होती है। जैसे कि आप हमेशा शुरू से करेंगे, प्राचीन इतिहास लेंगे तो वही सब टॉपिक, मिडेवल लेंगे वही सब टॉपिक, तो ऐसे बोरियत भी हो जाती है। तो इसके लिए आप एक फॉर्मूला ये यूज कर सकते हैं, अपने टॉपिक छांट लीजिए, पूरी हिस्ट्री से अपने कुछ टॉपिक छांट लीजिए, एक महीने का या जितना भी आप कुछ प्लान बनाइए, जैसे कि थर्टी डेज का बनाइए और थर्टी टॉपिक ही अपने वहाँ से छांट लीजिए कि आज मुझे ये टॉपिक करना है, जो जो इम्पोर्टेंट, जैसे कि आप इसमें छांट सकते हैं।
कि जो आंदोलन है हमारे, चाहे वो जनजातीय आंदोलन हो, चाहे वो किसान आंदोलन, एक टॉपिक हो गया आपका आंदोलन, सबसे पहले आपको ये करना है। इसके बाद कुछ टॉपिक ऐसे, जैसे कि आपको मौर्य काल है, मौर्य काल से काफ़ी क्वेश्चन बनते हैं तो मौर्य छाँट लीजिए। गुप्त काल है तो गुप्त काल के बारे में छाँट लीजिए। तो ऐसे ही अपने कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक छाँट लो। इसे इस जो मिक्स भी होता रहेगा आपका, किसी एक टॉपिक को पढ़ते पढ़ते आप बोर भी नहीं होगे और जो जो इम्पोर्टेंट है वो आपका पहले ही निकल जाएगा, फिर बचा कुचा जो रहेगा उसे अलग से कर लेना। तो ये तो हुआ कि हम इसकी तैयारी कैसे करें, किस पेपर को लेकर चले, ये कन्फ्यूजन काफ़ी ज़्यादा रहता है। अब आता है आपका फर्स्ट पेपर, जो DSSSB में पार्ट वन होता है। अब उसमें क्या आएगा आपका, उसमें आपके आते हैं हिंदी, हिंदी, इंग्लिश, मैथ, रीजनिंग और जीके। अब यहाँ से जीके का जो पार्ट है, आधा पार्ट तो आपका यहीं से कंप्लीट हो जाएगा जो आप हिस्ट्री कर रहे हैं। बाकी का पार्ट में इसमें आपका आएगा करंट आ जाएगा और अदर सब्जेक्ट आ जाएंगे, जैसे कि उसमें जियोग्राफी, इकोनॉमिक्स, ये सब आएंगे। तो ये इसका कुछ पार्ट तो आपका हिस्ट्री का यहाँ से कंप्लीट हो जाएगा। अब फर्स्ट पेपर को भी इसके साथ कैसे लेकर चले अपने टॉपिक के साथ, तो आप ऐसा करें, सबसे पहले तो आप DSSSB के जो सोल्व पेपर है, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, उन्हें ले लें और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में आप अपना टॉपिक तो ये सेम करते रहिए और इनमें से भी एक टॉपिक छांट लो जो भी आपको लगता है, जैसे कि रीजनिंग हुआ, आप डेली अपना टॉपिक पढ़िए, अपना टॉपिक किया और साथ में एक टॉपिक रीजनिंग का जो पेपर है, पेपर में इसके बीस क्वेश्चन बनेंगे आपके, तो वे बीस क्वेश्चन सॉल्व कीजिए। अब ये बीस क्वेश्चन जब हम करेंगे रीजनिंग, क्योंकि हम काफ़ी कुछ तो पढ़ भी चुके हैं, ऐसा नहीं है कि हम जीरो से स्टार्ट कर रहे हैं, तो इनमें से कुछ क्वेश्चन तो आप सोल्व कर लोगे। जो टॉपिक आपका बचता है जिसे आप सोल्व नहीं कर पाते, उस टॉपिक को पढ़िए। उस दिन केवल आपको ये बीस क्वेश्चन करने हैं और जो टॉपिक आपका नहीं हो पाया, जिसका क्वेश्चन आप नहीं कर पाते, मान लीजिए कि आपने पास से का क्वेश्चन किया है और वो या फिर दिशा दूरी के क्वेश्चन आप वो नहीं कर पाए, तो आप केवल वो टॉपिक पढ़ लीजिए। नेक्स्ट डे फिर से आपको बीस क्वेश्चन वही करने हैं रीजनिंग के। तो ऐसे करके आप पेपर सोल्व कीजिए, एक एक टॉपिक उठाते रहिए अपने टॉपिक के साथ और वो क्वेश्चन सोल्व करते रहिए। जो भी आपका टॉपिक क्लियर नहीं है, जिसके क्वेश्चन आप सोल्व नहीं कर पा रहे हैं, उसे उस टॉपिक को पढ़िए अच्छे से और फिर करिए क्वेश्चन आप।
अब इसमें देखिए वीक में सेवन डे है तो सेवन डे में से सिक्स डे पढ़िए केवल। सिक्स डे की स्ट्रेटजी रखिए और जो सेवन डे है आप संडे या कोई भी अपने हिसाब से एक दिन फिक्स कर लीजिए। इस दिन हमें क्या करना है, ये छः दिन में हमने जो भी पढ़ा अपना टॉपिक, उस टॉपिक को केवल रिवाइज करना है। इस टॉपिक को केवल रिवाइज कीजिए सातवें दिन और छः दिन आप पढ़िए। जब तक आप रिवाइज नहीं करोगे, रिवीजन जितना आप पढ़ना ज़रूरी है आपके लिए, उससे कहीं ज़्यादा है रिवीजन। बार बार रिवाइज करते रहिए, बार बार रिवाइज करते रहिए, तभी आप अच्छे से तैयारी कर पाएंगे। तो केवल छः दिन पढ़ो और सातवें दिन अपने रिवाइज करो। तो ये है कि हम किस टॉपिक की तैयारी करें और कैसे कौन कौन से सब्जेक्ट लेकर चलें, क्योंकि एक साथ आप भी देख रहे हैं कई वैकेंसी आती है, अलग अलग पढ़ना काफ़ी कुछ उसमें माइंड भी सारी चीज़ों को एक साथ नहीं कर पाता। तो बस अपनी तैयारी करते रहिए, जब भी एग्ज़ाम हो वो तो होगा ही, अपनी तैयारी शुरू से ही ऐसे लेकर चले तो चाहे आपकी वैकेंसी कभी भी आए, चाहे आपका एग्ज़ाम कभी भी हो, आप उसके लिए हमेशा प्रिपेयर रहें। देखिए केवी की तो वैकेंसी जब भी आती है एग्ज़ाम बड़ी जल्दी करा देते हैं, तो इस बात का वेट क्या करना कि फॉर्म कब आएंगे, पहले से ही अपनी तैयारी रखो और बस आज से ही अपना सिलेबस देखो और शुरू हो जाओ अपनी तैयारी करने के लिए। तो फ्रेंड्स आपको कैसे लगा हमें बताइएगा, जुड़े रहिए हमसे। चलिए मिलते हैं एक और वीडियो में। Thank you.